हेलो सो टेक्नोस में आप लोग का स्वागत है और मैं यहां पर आ चुका हूँ अपने फिर से वही जगा पर और आप लोग को यहां से जो टेक्नोस देने वाला फटावट से बहुत सारे काम यहां पर पेंडिंग है तो वीडियो पसना है कि तो लाइक करें और मुझे एक्च इंडिया में कुछ 28 वरवर की आसपस जो लाउंच होगा और मेरे पास भी आ जाएगा वैसे मैंने यहां पर भी बूत पर देखा था पड़े हुए थे लेकिन मैंने सोचा मैं एक्चली गीववे करने की प्लानिंग कर रहा हूँ तो जब आएगा तब आपको मुमई में उ लाउंच होगा जो इन दोनों से बहुत ही मतलब काफी बजेट वाला फोन होगा वो और अभी यहां पर उसके कुछ बैक केस निकल कर आये ऑनलाइन लीक हुए जिससे यह पता चला है कि इस पर आपको वही वाटर डॉप नौच वाइल इस पर मिली कि अच्छी कासी प्लस सिंगल डियर फेसिंग कैमरा भी देखने को मिलेगा और अभी उसके अलावा यहां पर कोई जानकर यहां पर नहीं आई है अब 830 और 850 के बारे में तो पता ही था अब 810 कैसा होगा फिलाल के लिए यह तो नहीं पता लेकिन हाँ यह शायद से आपको M10 के प्राइस के प्रासिफ डिस्प्ले मिलेगी जो बहुत बढ़ा होगा प्लस आपको कोलकॉम वाला अंडर डिस्पे अल्टर सोनिक फिंगर पिंट स्कैनर मिलेगा जो उनके एस्टेन के डिवाइस में आपको रिसेंटली मिल रहा है उसके अलावा चार कैमरे मिलेगे जो एस्टेन का 5G उसमें चार कैमरे मिलते हैं तो इसमें चार कैमरे मिलेंगे साथ में Exynos 9825 वाला प्रोसेसर होगा अभी तो 9820 आया है यह 9825 के साथ में आएगा ऐसा पता जाएगा अभी यह मॉडल नमबर जो देखा गया इससे पता चला है कि इसमें 5G हो सकता है क्योंकि एंड वाला जो न देखने को मिलेगा और उससे पहले भी टैना सर्टिफिकेशन पर यहां पर यहां पर लीक होकर आ चुका है जी हां अभी यहां पर इसमें ऐसा बता जारे कि आप लोगोंको सब कुछ सेमी मिलेगा जो रेड्मी नोट 7 में आपको देखने को मिला था आपको यूशेप वाल सब कुछ आपको मिलेगा अब नोट 7 प्रो इंडिया में मुझे नहीं पता इतना जल्दी अभी आने वाला लेकिन नोट 7 नौच होगा है अब कुछ 28 तारीक को उसके बाद ही हम देखते कि नोट 7 प्रो इस बार हमारे ले क्या खास लेकर आता है तो यहां पर रियल्मी की सब्सक्राइब करता है अब रियल्मी 2 से कंपार करता हूँ देखते हैं दोस्तों क्या कुछ खास लेकाता है क्या होगा जो भी होगा मैं आपको चार तारीक को ही एडिशनल डीटर्स इसके बारे में बता दूँगा तो यहां पर रिसेनली दोस्तों एक बहुत ही बुरी ख़बर आ रही है और फिलाल के यहां पर यहां पर यहां पर Sprint.T Mobile के जो Networks है जो 4G और 5G अभी आने वाला उसके उपर चलने वाले है इनमें यहां पर ऐसा Flaw देखा गया कुछ Researcher से उन्होंने यह बता है कि Hackers यहां पर वैसे उनको तीन अलग लग तरीकी के Flaws मिले है टोर पेड़ा, Pierser और IMSI Cracking Attack कर के कुछ है अब यह क्या होता है इसके द्वारा जो Hackers होते है वो लोग आपके फोन में जो Network होता है उसके अंदर Call को Intercept कर सकते है प्लस आपके Location को भी जो ट्रैक कर सकते है जी हां Hackers को कुछ ऐसी चीज़े यहां पर मिल गए यह कैसा होता है कि जब आपको Incoming Call आता है उससे पहले ही वो लोग Intercept कर सकते है ऐसी चीज़ें यहां पर Hackers कर सकते है कुछ Radio equipment होगा उनके पास जो 200 डॉलर से भी कम होगा उससे वो लोग यहां पर यह काम करें तो ज्यादा टेकनिकल जाने की ज़रूरत नहीं बस इतना पता चल रहा है कि 4G 5G Network जो इन Networks पर वो safe नहीं है कुछ यहां पर flaws मिले अगर जल यह Fido 2 क्या होता है वैसे जितने भी website से कुछ ऐसे applications भी है जहां पर आप जाते है अपने ID को डालते हैं फिर password भी डालना पड़ता है लेकिन कुछ-कुछ banking applications अभी है जो आपको सिफ under display या rear facing से ही आप fingerprint से ही वो unlock कर दिता है password डलने के आपको जरूरत नहीं है तो security आपकी थोड़ी better हो जाती है तो यह होता है Fido certified इसलिए आप यह कर सकते हैं अभी क्या हो गया कि सारे Android phone जो Nougat के उपर है तो चाहे हो वेबसाइट पर जाओ या applications में जाओ जो आपको provide करे के इसी service में से उनकी बात कर रहा हूँ तो आप Fido certified है आपको attention लेकी जरूरत इसलिए में अपने काफे सारे phones लाँच कर दिया साड़े 6,000 रुपी की प्राइस स्टार रता है और 22,000 रुपीज तक कर जाता है उसके अलावा उसके उपर भी जाता होगा लेकिन आपको L4, A2, G5, G3 और S1 करके उनका premium phone मिलता है जो pop-out camera के साथ में 8MP selfie है Helio P70 है, dual rear facing camera है मुझे email भी आया था, अगर ऐसा होता है तो 20-22 की बीच में अगर आपको एक pop-out camera वाला phone मिलते है Helio P70 के साथ में, तो मेरे सब से काफी अच्छा phone होगा, लेकिन जबी भी आएगा ना, तब उसके बार में आप लोगो बता देंगी, तो बस दोस्तों इतना है इस वीडियो